हे दोस्तों में चिराग एक और वीडियो के साथ तो आज हम देखे रहे हैं प्रोसेस कोस्टिंग का सेकेंड पार्ट पिछली वीडियो के लाश्ट पार्ट में हमने इलस्टेशन कवर किया था अब देखिए उसके साथ और भी पार्ट लिंक हो सकते हैं जैसे इंटर प्रोसे कराऊंगा और साथ में मैंने एक पीडियो भी कवर की है आपके लिए नहीं है क्योंकि मैंने क्वेशन कवर कर लिया काफी है लेकिन मैं आपको रेलिवेंट बताता भी जाओंगा कि इसका मतलब क्या होता है ठीक है तो यहां पर देखिए इंटर प्रोसेस प्रोसेस नाम से के जोगे तो कोश्ट प्लस प्रोफिट यानि कोश्ट के साथ कुछ प्रोफिट जोड के बेजोगे क्या होगा या तो बता देखा कि कोश्ट प्लस 20 परसेंट है 25 परसेंट है या बोल देखा कि ट्रांसफर प्राइस का 20 परसेंट है तो ट्रांसफर प्राइस क्या है जिसम से से कंड प्रोसेस में किया से कि जो भी आउटपूट निकला हम देखना चाहते हैं कि अगर इसको मार्केट में बेचेंगे तो इसको प्रॉफिट हो गया लॉस होगा कुछ चीज़ ऐसे होती है आप देखते हो कि सैमें फिनिश्ट में भी बेची जा सकती है यहां बोल सकते है कि हम क्या कर रहे है कुछ assembly का part कर रहे हैं उसकेस में क्या हो गया process वन से second में second से third में लेकिन हमें क्या करना है उसके particular component को जनरली profit रह जाता है, जिसे हम क्या बोलता है, stock reserve या unrealized profit, तो उस case में हमें क्या करना पड़ता है, जब भी accounting करनी पड़ती है, तो आप देख सकते हो, जैसे आपको मैंने process account बना के बताया था, तो generally मैंने सिर्व आपको amount बना के बताया था, लेकिन यहापे क्या आगया, cost भी आगया और profit भी आगया, और देखिए total भी आगया, पहले process की जब भी बात करते हो, तो उस related closing stock बोलोगे, उसमे profit नहीं होता, क्योंकि पहले process से दूसरे process में जाएगा, पहले process से दूसरे process में generally जाएगा, ऐसे मान के चलिए, अगर आपने नया start किया process, तो आपको बता है कि material आएगा, labor लगेगा, expense लगेगा, फिर उसमें से generally हम क्या करते हैं, जो भी closing stock का बाट है, वो less कर देंगे, और यह पता चलेगा कि generally कितना consume हुआ है, और उसमें हम क्या करेंगे, particular cost के साथ profit जोड़के, transfer price निकाल लेंगे, अभी मैं आपको समझा दूँगा, पर पहले एक theoretical देख लेते हैं, क्या बोल रहा है, देखें, बोल रहा है, normally the output of one process is transferred to another process at cost, generally होता है, but sometimes at a price showing a profit to the transfer process, ठीक है, the transfer price may be made at a price corresponding to current wholesale market price, और at a cost plus an agreed percentage, तो बोल रहा है, जो transfer price होती है generally, या तो वो current wholesale market price होगी, या cost plus agreed percentage, तुम्हें क्या होता है, एक्जाम में generally जब भी आता है, cost का percentage के form में देदेगा, या transfer price के percentage के form में वो particular profit देदेगा आपको, ठीक है, transfer price खुद ही देदेगा, कि क्या है, 20% of transfer price ऐसे बोल देगा, या आपको क्या बोल देगा, 25% of cost ऐसे भी बोल सकता है, the advantage of the method is to find out whether the particular process is making profit or loss, this will help the management whether to process the product or to buy the product from the market, कि particular product को आगे process किया जाए, या नहीं किया जाए, या इसे अच्छा market से ही खरी लिया जाए, if the transfer price is higher than cost price, then the process account will show a profit, ये तो normal सबको भी बोता है, कि transfer price अगर cost से जादा होगी, तो वो क्या show करेगी, profit भी show करेगी, अब देखिये, complexity में क्या बोल रहा है, वो ही, कि जब भी closing stock का part रहता है, तो उसमें profit का element र जाता है, तो उसे हमें क्या करना पड़ता है, एक तरीके से अलग से दिखाना पड़ता है, या आप बोल सकते हो कि आपको cost पर दिखाना है closing stock, तो आपको हटाना पड़ता है, जिसे हम क्या बोलते है, stock reserve या analyze profit, अब इस line में देख सकते हो, ये बोल रहा है, the complexity brought into accounting arises from the fact that inter process profits introduce, remain a part of the prices of process stock, finished stock and work in progress, ये बोल रहा है कि inter process profit introduce करने से जो profit का part है, वो किसमें रह जाता है, process stock मलब वही WIP के stock में, या मेरे साब से normal stock की बात कर रहा है, कि एक process से दूसरे process में जो stock जाता है, उसकी बात कर रहा है, finished stock और ये WIP की बात कर रहा है, ठीक है, उसमें रह जाता है, the balance cannot show the stock with profit, तो generally cost पे दिखाया जाएगा, तो उस case में जो भी profit है, जो भी stock में profit include है, उसको इस formula के तुरू हटा दिया जाएगा, लेकिन देखिए formula बनाने की जड़त नहीं होती है, अभी आपको question बताऊंगा, वैसे ही समझ में आ जाएगा, to avoid the complication, a provision must be created to reduce the stock at actual cost prices, तो इस में लिक्या है, वो goods तो बेज दिया होगा, तो इस case में क्या बोल रहा है, सिर्फ closing stock की ही दिक्कत रहती है, और किसी चीज की दिक्कत नहीं रहती है, क्योंकि अगर goods sold कर दिया, तो वो तो वैसे भी market में बेज दिया गया, तो main दिक्कत किसकी रहेगी, जो closing stock रहे गया, the unrealized profit in the closing stock is eliminated by creating a stock reserve, तो यह बोल दिया न, stock reserve, the amount of stock reserve is calculated by the following formula, अब देखिए यहापे formula क्या है, transfer price, profit included in transfer price into value of stock, ऐसे सोची है, या रखना, profit included in transfer price upon transfer price into value of stock, सही रहेगा, अब देखिए मैं आपको एक illustration दिखा देता हूँ, जिसके तुरू आपको थोड़ा सा idea हो जाएगा, कि मैं क क्या बोल रहा हूँ, ठीक है, यह देखिए आपको illustration दिख रहा है, यह बोल रहा है, यह बोल रहा है, इसको थोड़ा मैं सही कर लेता हूँ, अब ठीक है, तो देखिए यह बोल रहा है, product passes through three process, before its completion, completion से पहले तीन process से होके गुजरता है, output जो हर process का है, charge के जाता है, next process में, at a price calculated to give a profit of 20% on transfer price, अब देखिए transfer price एक तरीक से मान के चलिए कि selling price, यह हो गही न, कि अगर हम उसको आज बेचेंगे तो generally क्या होगा, profit उसका 20% दिखेगा किसका, selling price का, तो selling price 100 यह मान के चलिए, profit 20 है, तो cost जो होगी, वो क्या होगी, 80, तो आपको पताए कि अगर cost का profit कीजिए, तो कितना हैगा, 25% of cost, profit कितना है, transfer price का 20% और cost का कितना है, 25% है, cost का कितना है, 25, क्योंकि देखिए, cost आपको दे रखियोगी, इसलिए मैं 25% आपको बता रहा हूँ, नीचे भी आपको answer के थूरू भी पता चल जाएगा, the output of process, third is transfer to finish stock account on a similar basis, वो कहाएगी, तीसर process है, उसका जो भी output हो का finished stock में चलाएगा, there was no WIP at the beginning of the years, क्योंकि हमने WIP का भी sequence पढ़ा ही नहीं है, अगले वाले पार्ट में भी पढ़ेंगे, stock in each process has been valued at prime cost of the process, यहाँ रखना जो stock है, closing stock, उसको prime cost, prime cost मनलब क्या हो गया है, यहाँ पे, direct material और direct labor, यानि direct wages, direct expense नहीं है यह पर, ठीक है, नहीं तो वो होता, तो वो भी ले लेते हैं, the following data is available, अब आप देख सकते हैं कि process A का 20, 30 और यह stock दे रखा है, अब यहाँ रखना कि process A से process B में जाएगा, क्योंकि 3 process है, तो यह जो 10,000 का part है, इसमें generally profit नहीं है, क्योंकि शुरू शुरू का process है न, इसमें profit न process B में जोड के, तो process B के बाद जो closing stock होगा, उसमें profit होगा, process C के बाद जो closing stock होगा, उसमें profit होगा, ठीक है, और process C से इसके बास गया, तो finished stock में जो generally profit होगा, वो हम cover करेंगे बस, तो इसका मलTT process A में आपका profit का part नहीं रहे गा, क्योंकि process A से B में transfer हो रहा है, ठीक है, तो पहले process में आपको नहीं दिखेगा लेकिन फिर भी मैं आपको process बताया तो क्या है कि आप सकते हैं कि आपको direct metal 20 दे रखा है direct wages 30 दे रखा है अब देखिए यहां डैश करके दे रखा है क्योंकि आपको बताए कि जनरली कोश्ट पर ही है 30 प्लेस 20 कितना हो गया आपका 50 और 50 में से आपको बता था कि closing stock कितना दे रखा है 10 तो 50 में से जैसे 10 जाएंगे तो आपका क्या है 40 थाउजन आया यह प्राइम कोश्ट दे रखिए तो जनरली आपको क्या करना है देखिए closing stock का पार्ट है उससे related profit निकालना है लेकिन पहले प्रोसेस में तो ही नहीं अब आपको बताए कि 40 थाउजन का जो भी कोश्ट का पार्ट है उसमें जनरली क्या होता है हमने बोला था कि 20% of transfer price या तो यह बोला था या यह बोला था 25% of cost यह बोला था ना तो आपको बताए कि 40,000 का 25% 10,000 profit तो मलब 50,000 में transfer कर दिया जाता है total में जिसमें से आपको बताए कि 40,000 तो cost है और 10,000 profit है तो आप यहां से देख सकते हैं कि generally यह जो पार्ट है यह क्या बता रहा है 30 प्लस 20, 50, 50 में से 10 गए तो यह 40 आई है यह लाइन ख 20, 20% transfer price का है तो 25% cost का है तो cost का 25% कितना होगा 10,000 यह आ गया 50 यहां पे देखिए dash हो गया और यहां पे 10 आ गया profit वाले पार्ट में ठीक है 50, 40, 10 यह आ गया इधर यहां फिर 50, 40, 10 आ गया अब अगले process में देखिए पर उससे पहले मैं आपको material बता जाता हूँ क्या क्या ह वापस देखोगे 30, 20 और देखिए stock 20 है अब डंग से देख लेना देखिए आपको बता है कि particular यह जो process B में transfer किया गया तो entry का होगी process B to process A अब आपको दिख रहा है कि इसमें जो cost है वो कितने कि 40 की है पर इसके साथ साथ और भी जोड़ा है process B में तो आप देख सेकते होग यह 50, 40, 10 यह 2 process A आगया अब metal देखोगे यह generally जोड़ा wages यह जोड़ी total में लागे कितना होगे 90 तो जो पहले profit किस पे था 10,000 upon 50 पे था ठीक है यह transfer price होगा एक तरीके से क्योंकि cost plus profit है तो यह क्या होगी transfer price होगी लेकिन अब वो ही क्या होगे 10 upon 1 lakh होगया तो जब भी आप closing stock का valuation कर रहे हो तो total करके कीजिए कहने का मलब process B का बाट बोल रहा हो तो process B के पास क्या आया process A का आया इसके अलावा process B में और metal जुड़ा और wages लगी तो total मिला के कितना पाट आगया आपका 1 lakh का पाट आगया और 1 lakh क्या है transfer price पे 90 cost है और 10,000 profit है तो आप क्या बोलोगे 10,000 upon 1 lakh कि transfer price 1 lakh है उसमें profit कितना है 10 तो closing stock की जो value है वो कितनी है 20,000 की है तो उस पे unrealized profit कितना होगा 2,000 मतलब एक तरीके से क्या denote कर रहा है 10,000 upon 1 lakh in 200 10% denote कर रहा है तो आपका profit कितना है 10% है तो closing stock में कितना होगा 10% 20,000 का 2,000 रुपीज ठीक है तो 20 में से 2 गए बाकी 18,000 आगया अब देखिए आपको बता है कि 1 lakh में से 20 गए तो 80,000 आपकी prime cost निकल के आ गई प्रॉफिट तो आपको बता चल गया closing stock का जो आप बोल सकते होगी unrealized profit है या जिसको आप stock reserve बोल सकते है 1 lakh में से 20 गए 80, 90 में से 18 गए 72 आ गया 10 में से 2 गए 8 तो same cover हो रहा है 72 प्लस 8 क्योंकि 2,000 के element को आप नटा दिया अब देखिए यह जो 80,000 कोश्ट पर इस पर 25% क्या होगा profit जुड़के जाएगा तो आप देख सकते हैं 1 lakh हो रहा है यह 72 हो रहा है और यहाँ पर जो यह profit का part है total में लिला के 28 हो रहा है तो यहाँ देख सकते हैं यह part आ गया इस तरीके से अगल देता हूं कि यह देखिए 10,000 का material 40 की wages और 30 का आपको closing stock दिख रहा है ठीक है तब यह मैं बोलता हूं कि यह question simple होता है वो तो क्या होता है कि आप क्या calculation नहीं करते हो ज्यादा इस त्रेक्टर में आपको टिपिकल लगने लग जाते हैं तो देखिए आप यह देखो कि 72 प्ल पे कितना होगा तो कितना निकल के आएगा calculator पे करके देखना 28 अपॉन 150 पे 28,000 अपॉन 150 पे तो इंटू 30,000 पे कितना होगा करके देख ले न 5600 आप का जाएगा 30 में से 56 लेस करें तो बागी 24,400 कोस्ट का पाट है अब देखिए जैसी यह लेस किया तो प्राइम कोस्ट आ अब आपको बता है कि वह तो फिनिश्ड है तो उसमें डायेक्ट में वेज़े सोड़ी होगी क्योंकि वह तो बन चुका है तो इसकेस में आपका इस टॉक का पार रहे सकता है तो आपको इस टॉक 15,000 दे रखा तो उपर चाहे देख ले ना अब आपको बता है कि क्या बोल 24,000 ठीक है जैसे ये लैस करोगे तो ये कॉस्ट निकल के आजाएगी ये 135 आगया ठीक अब इसमें जनरली क्या है कि जो सेल किये ने कॉस्चिन में बोल रखा है उसके बेसिस पे निकलेगा जो भी प्रॉफिट का पार्ट है जैसे 180 और 135 का डिफ्रेंस ये 45 निकल के बैलेंसिंग इसके तुरू निकालनी पड़ेगी देखिए सेल्स दे रखिए 180 की सेल्स दे रखिए तो 180 और जो आपका कॉस्ट का डिफ्रेंस है न वह आपको प्रॉफिट के पार्ट के फॉर्म में पता चल जाएगा यह आप देख सकते हैं कि 180 का पार्ट है आपका और आप देख सकते हो यह 135 तो यहाँ पर आपका ग्रॉस प्रॉफिट 45 दिख रहा है यहाँ पर आता नहीं है तो यह देखो 45 टोटल दिख रहा है इन तीनों का टोटल करोगे तो यह आएगा अब आपको पता है कि देखिए यह 135 और यह 45 180 होता है तो यह 180 की sale है और यह 92160 का profit है तो यह क्या आगया आपका cost का part यहां से भी देख सकते हो तो कैसे भी cover कीजिए आ जाएगा और नीचे देखिए मैंने working बताई दी तो पहले process में profit का कोई कोई पार्टी नहीं है तो closing stock cost पी था लेकिन process A से B पे गया तो यह profit था आपका closing stock में C में कितना था 5600 और finished stock में कितना भी 52400 यह आगया आपका यह वाला पार्ट समझ में ठीक है तो एक तरीके से में आपको question भी cover करवा दिया है अब देखिए work in progress के evaluation की बात कर रहा है तो वह कौन सा आगया equivalent production unit से related आ गया यानि semi-finish product का पार्ट आपका आगया देखिए अब आपको यह बोल रहा है meaning of work in progress में वही आपको पता है कि semi-finish product हो गया आपने कोई particular stock लगाया और वह पूरा का पूरा complete नहीं हुआ यह मान के चली कि labor overhead आप 50% लेते थे इसका मदब labor overhead अभी पूरी नहीं लगी वह 50% नहीं लगी metal तो शुरू में cost पूरी लग गई तो उसको 100% बोल देते थे तो वैसे ही अगर question में आपको degree of completion दे रखा है तो generally metal का 100% दे रखा होगा labor overhead का कुछ 70% बोल देगा 80% बोल देगा मनला पूरा नह unit दे रखी है आप जैसे उसको 70% 80% के साथ multiply करोगे तो equivalent production unit आ जाएगी तो पहले बोल रहा है कि work in progress क्या है कि रहा है since in process industries यानि process costing वाला जो पार्ट आप पढ़ रहे हो उसमें production क्या रहता है continuous यह feature है आपको बता है जैसे मैं आपको बता है था homogenous product होते है ठीक है वैसे आप incomplete production at the end of an accounting period यह हो गया incomplete unit means those unit on which percentage of completion with regular to all elements of cost is not 100% तो यही तो हो गया तो देखिये percentage of completion पूरा 100% नहीं किस से cost के element के according तो material 100% हो सकता है लेकिन labor overhead ज़रूरी नहीं 100% पूरा हो सके तो उस case में हम क्या बोलें क्योंकि अगर वो पूरा 100% हो जाए तो इस case में work in progress रहेगा ही नही वो तो finished good stock में convert हो जाएगा तो कुछ न कुछ completion का बाट अधूरा रहता है such incomplete production units are known as work in progress such work in progress is valued in term of equivalent और effective production units अब देखिये equivalent में क्या बोल रखा है वो ही कि जो आपकी incomplete units है हम बोल सकते है progress में है तो उससे related अगर उसको हम equivalent में convert करते यानि actual के comparison में convert करते तो कैसे convert करेंगे तो number of unit in progress को this represents the production of a process in term of complete units in other words it means converting the incomplete production into its equivalent of complete units the term equivalent unit means a national quantity of completed units तो देखिये national actually national quantity of completed unit substituted for an actual quantity of incomplete physical unit in progress तो actual ज्यादा होगी क्योंकि आपको पता है कि अभी progress में काम चल रहा है तो उससे related unit है लेकिन वो 80% ही complete हुई है तो मान के चलिए कि अगर material का या labor का आपको दे रहा है और उससे related आपको 1000 unit दे रहा है तो 1000 का 80% हम क्या बोलेंगे 800 हमारी क्या होगी एक तरह किसे वो national quantity होगी जो actual quantity के comparison में equal आ रही है यानि 1000 equal to 800 कब अगर 80% ही complete हुआ है अगर 70% complete हुआ है तो 1000 का 70% 700 ठीक है तो यहां पर यहीं बोल रहा है वेन दए aggregate work content of the incomplete unit is deemed to be equivalent to that of substituted quantity ठीक दा principle applies when operation cost are a portion between work in progress and completed units अब देखिये तो question के थूह हलका सा समझ में आएगा तो अब ही आपको दिखा दूँगा आपको पता चल जाएगा कि कि मैं मैं जर्रे जर्रेम से क्या आपको बता रहा हूँ अब देखिए यहां भी बोल रहा है equivalent unit of work in progress कैसे निकल गया है का वह actual number of unit in progress into percentage of work completed equivalent unit should be calculated separately for each element of cost जैसे मैंने अभी आपको labor के लिए बोला metal का generally आपको question में hundred percent ही देगा तो आपका यह बोल रखा है और एक और चीह रखना अगर आपको opening और closing stock दे है तो closing stock का तो आपको बता है कि generally complete नहीं हुआ होगा तो जो भी आपका जितना complete हुआ है जैसे 60% complete हुआ है तो आपको multiply कर देना है जितना आपका complete हुआ है लेकिन opening में क्या होता है ऐसे लिखाता है कि 40% completed यह सब्सक्राइब लिखा है 60% completed और closing में लिखा हुआ है तो closing का तो आप 60% multiply कर देना पड़ेगा आपको पता है कि opening पिछले साल closing था और 60% complete आप पिछले साल ले चके हो तो इस साल कितना complete होगा बाकी 40% इस साल complete हो जाएगा तो आपको क्या गड़ना है बाकी 40% लेना opening में क्योंकि 60% पिछले साल closing था वो तो वो complete हो चुका है ठीक है जैसे आप इस साल closing stock का बोल रहे हो कि 60% completed जो आप इस साल ले रहे हो तो आपको बता है कि जो अगले साल बचेगा वो क्या बचेगा यह opening बन जाएगा और 40% बचेगा तो अगले साल आप opening stock के form में 40% complete करोगे ऐसे तो जितना बच गया opening में वो complete करते हैं चाहे मैं एक question के form में आपको दिखा दूँगा आपको पता चल जाएगा तो यह बोल रहा है कि separate करोगे material labor overhead का because the percentage of completion of different cost component में भी different क्योंकि आपका इसका 70% हो सकता है ओरेट सिर्फ क्या है जरूरी नहीं कि 70% लगे labor की तरह क्या पता सिर्फ 50% ही लगा हो क्या पता सिर्फ 60% ही लगा हो ऐसे accounting procedure में क्या दे रखा है क्योंकि देखिए यह line बचिए बस उसके बाद सीधा मैं आपको question के दूरू बता दूँगा accounting procedure में बोल रहा है कि procedure यह follow करेंगे सबसे पहला है find out equivalent production after taking into account of process losses degree of completion of opening and or closing stock अभी देखिए मैं आपको एक statement दिखाऊंगा जिसे हम बोलता है statement of equivalent production जिसमें क्या होगा input आपको दे रखी होगी output आपको दे रखी होगी जैसे आप process account बनाते हो न तो बस आपको unit देखनी है क्या दिखनी है process में तो आप cost लेते हो generally ठीक है जितना भी material का labor का part है यहाँ पे सिर्फ आपको unit cover करनी है फिर आपका एक और साथ में क्या होगा equivalent का statement बन जाएगा जिसमें वही material का कितना percent 100% labor का कितना 80% 70% ऐसे दे देंगे फिर बोल रहा है find out net process cost according to element of cost that is material labor overhead तो एक अलग से statement बनेगा cost का फिर बोल रहा है ascertain यानि calculate cost per unit of equivalent production of each element of cost separately by dividing each element of cost by respecting equivalent production unit तो वही total cost दे रहे होगी यानि material की cost labor की तो अलग-अलग element of cost आपको जो दे रखा होगा उसमें divide क्या करना है जैसे equivalent production unit divide करोगे तो cost per unit of equivalent production आ जाएगा फिर लास्ट में क्या बोल दिया evaluate the cost of output finished and transferred work in progress generally क्या है हमें process account बनाना पड़ेगा यह बोल रहा है और इसके तुरू में पता चल जाएगा कि finished goods की cost क्या है total cost per unit of equivalent unit will be equal to total cost divided by effective unit and cost of work in progress will be equal to equivalent unit of work in progress multiply by cost per unit of effective production देखिए यह भी आपको समझ में नहीं आएगा जैसे question का बाट बताऊंगा तो आ जाएगा आप simple में अगर step देखना चाहो तो यह बोल रहा है कि सबसे पहले equivalent production का statement बनेगा फिर देखिए वापिस आके पढ़ लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा फिर आपका क्या बनेगा statement of cost per equivalent unit फिर देखिए prepare of evolution वाला पार्ट बनेगा फिर prepare process account बन जाएगा तो एक बार यह particular illustration देख लेते हैं अब देखिए typical नहीं रखा simple रख ठीक है opening closing stock को value करने के लिए leaf method भी होता है आपका average cost भी होता और weighted average भी होता है तो generally इसमें जो question में हम करेंगे उसमें average costing का method यूज क्या है average costing का मलब generally क्या होता है कि पिछली unit और इस बार वाली unit divide by two कर लेते हो अगर तीन stock का element है तो divide by 3 कर लेते हो तो वह generally आपने किस में दे मैंने बताया input और output का दे रखा होगा यहां तक पार्ट दे रखा होगा ठीक है फिर इसके बाद देखिए यह जो पार्ट है पूरा का पूरा यह आपका equivalent production का है फिर आपका जो भी है equivalent production का बाट निकला इससे related जो भी metal निकल का है unit में labor निकल का और overhead निकल का है तो उस case में देखिए equivalent unit यह input कर दी और cost in rupees आपको जनली दे रखी होगी cost divided by equivalent unit करोगे तो cost per equivalent unit आ जाएगा यही बताया था मैंने फिर आपका तीसरा बाट है statement of evaluation का पार्ट उसमें जनली आपको क्या दे रखिए unit completed और closing work in progress का बाट आपको दे रखा है तो यहां पे देखिए यह तीनों equivalent unit का बाट दे रखा होगा multiply करोगे तो क्या निकल के आ जाएगी cost निकल के आ जाएगी और total cost क्या होगी material labor overhead यह मिला के total cost cover हो जाएगी अभी question के बाट में आ रहा है तो थोड़ा आपको समझ में आ जाएगा वैसे इतना detail में आपको देखने की जुरत नहीं थी फिर भी दे costing method opening stock आपको दे रखा है material labor overhead दे रखा है 25,10,25 तो देख सकते हो total मिला कि आपका जो हो गया opening stock 50,000 unit है और इसकी जो cost है वो कितनी है 60,000 ठीक है यहाँ पर कुछ नहीं बोल रखा तो मेरे साब सो तो यह 100% complete ही होगा अगर आपको बोलता कि 60% ही completed हो तो इस साल जो opening stock है वो कितन complete हो जाएगा 40% complete हो जाएगा जो तो जो तो हो नहीं है सीधी सी बात है पर यहाँ पर यह बोल रहा है कि कुछ भी नहीं है लिखा हुआ तो इसका मदल अब 100% ही आपका एक तरीके से क्या है इसमें दिखाया जाएगा 25,10,25 अभी देखिए नीचे आपको पता चल जाएगा पूरा 100% दिखाया जाएगा, फिर unit introduce कितने दे रखी है कि साल के दोरान unit कितनी इंटेइप इंटेइउस की गई, तूल से टू में कितनी गई, तो आप देख सकते है कि पहले 50,000 तो आप देख सकते है कि पहले फिफ्तिताउजन यूनिट ती, फिर टूले नाग गए कितनी हो गई 250 हो गई 250 में से कितने गए 150 गए तो बागी कितने बचे वन लेक तो वन लेक क्या क्लोजिंग इस्टॉक यहां दे रखा है डिग्री ओफ कम्प्लिशन देखिए मैटल की 100 परसेंट लेबर की 50 परसेंट और अच्छी बात है अलग-अलग दे रखा है ताकि आपको समझ में आ जाए और मैटल मैंने जनरली क्या बोलता है 100 परसेंट होता है क्योंकि वह इनीशली ही लग जाता है यह बोल सकते है रो मेटल है वह लग गया अब आपको बताए कि लेबर जो जनरली यूज और यूज और ह हर प्रोसेस में यूज हो रही है और ओरेट भी क्या है दीरे-दीरे होता जा रहा है तो तब तक कितना हुआ था सिर्फ 50 परसेंट और 40 परसेंट ही हुआ था अब देखिए पहला फॉर्मेंट देखिए आपको देखिए कि यह 50,000 बताया और 2,000 बताया ओपनिंग और यू हो ला था तो आप यह देखिए कि जो आपकी हमें यह द्यान रखना पड़ता है कि या रखना कि इस साल कितना एक तरीके से यूनिट काम में आई तो आप देख सकते हैं इंट्रिदूस तो यह वी है लेकिन यूनिट क्या हुआ यह और क्लोजिंग स्टॉक क्या यह है तो जनली यह दो पार्ट यह देखने तो आप देखिए 150 परसेंट इस 150 का 100 इस 150 का 100 इस 150 का 100 इस एंट्रिदूस ने भी लेवर में भी और ओवरेड में वी क्योंकि यह ओपिनिंग स्टॉक के रिलेटटिड़ है ऐसे बोल सकते हैं अब आप देख सकते हैं एक मिनिट ऑर सौर् से रिलेटर। नहीं यूनिट से इ tubal रही तो आपको बता है कि मैंत्रल का पुरा पार्ट लगाऊगा लेबर के पूरा और पी पूरहीं कि आility वह आन्थ परसент क्योंकि देंगा यूनिट 1967 यह से तो आप देख सकते हैं यूनिट कंप्लीटेड में चाहे मैटरल हो चाहे लेबर हो चाहे ओवरेड हो पूरा हंड़ेड परसेंट है लेकिन जब भी हम यह डिगरी ओफ कमप्लीचन वह किस से रिलेट देख रहे हैं क्लोजिंग स्टोक से रिलेट देख रहे हैं तो जैसे ही यह पार्ट आप टूटल करोगे तो देखिए मैटरल की टूफिफिटी लेबर की टूलेक यूनिट और ओवरेड की वन लेक नाइटी इक्विलेंट हो गया इक्विलेंट का मतलब क्या हुआ देखिए मैटरल तो यूनिट का बाळ था complete का और अंपूलेट का 250 है तो ईक्विलेंट 250 ही हो रहा है कितना हो रहा है लेकिन ये जो लेबर का बाढ़ है वो 2,00 टू. इक्विलेंट तो एक तरीगे से हमने equivalent unit निकाल ली, आ गया, अब आपको दे रखा है statement of cost, statement of cost में आपको ये पता है कि material से related opening cost क्या थी, ये थी 25, ठीक है और ये क्या introduce की गई, 1 lakh रुपीज की, ये 10,000 और ये 75, ये 25 और ये 70, तो ये एक बार डंग से देख लेना नीचे, क्योंकि हमें ये ही पता नहीं रहता कि particular क 25,000 और 70, ये दे रखा है, ठीक है, अब देखे क्या करना है, टोटल कर लीजिए, ये टोटल दिख रहा है, ये टोटल दिख रहा है, ये टोटल दिख रहा है, आप जैसे ही equivalent unit से multiply करेंगे, तो देखें, material से related कितनी थी, 250 थी, labor से related कितनी थी, equivalent 2 lakh थी, और overhead से related कितनी थी, 1 lakh 90, divide करेंगे, तो cost per unit निकल के आ जाएगी, अब आपको बताएगी, इसके बाद तीसरा जो statement of evolution का है, जो मैंने आपको ये format दिखाया था, अब या रखना, देखें, statement of evolution का बाट बोलेंगे, तो unit जो complete है, तो आप बोलो कि सर, ये अलग-अलग बनाना जरूरी कि नहीं, क्यो labor का कितना था, 50% और over rate का कितना था आपका, 40%, ऐसे था, तो जो material labor over rate का है, ये अलग देखिए closing में, लेकिन यहाँ पे तो चाया आप 150 का कर सकते हैं, क्योंकि आपको बताएगी, देखिए cost per equivalent unit आपने भी निकाल ली, तो आप देख सकते हैं, कि जो अलग-अलग निकली वी क्योंकि labor से related unit अलग है, overhead से related unit अलग है, समझ गए, तो इसलिए statement of evolution में आप जाके देखोगे, तो आपको पता चला कि unit introduce and transfer में material, wages, overhead अलग नहीं किया गया, और पूरा का पूरा 150 unit into 1.425, क्योंकि जो ये cost है, इसमें material भी है, wages भी है और overhead भी है, जैसे ही multiply करोगे, ये total cost नि क्योंकि देखिए, आपको पूरा part पता रहना चाहिए, तो ये देखिए, जब आपने equivalent production का part calculate किया था, तो आपने 1 lakh का क्या कर था, 100%, तो material में 1 lakh आया था, आपने 1 lakh का 50% किया थो, तो labor में 50,000 आया था, 1 lakh का 40%, तो overhead में 40,000 आया था, समझ गए, तो देखिए 1 lakh आ गया, 50 आ आ रही है, कितनी आ रही है, 0.425 ये दिख रही है, इसी तरीके से 150 into 0.50, तो इससे अच्छा क्या करूं, 150 into 1.425 करूं नो, unit completed में तो, इसलिए unit completed में इसने क्या कर लिया, पूरा का पूरा एक साथ कर दिया, multiply, time waste नहीं करा, और material labor overhead, जो closing से related है, उसमें अलग-अलग किया, जो कि तीनों में क्या थी, अलग unit थी, तो metal का पूरा 1 lakh, इसका 1 lakh का 50%, और इसका 1 lakh का 40%, तो ये 40,000, ये 50,000, multiply कर दिया, cost per unit से, अलग-अलग जो दे रखी है, तो आपकी ये cost निकल गया गई है, total किया, तो ये total cost है, 3,500, अब उसके बाद इसने process account बना दिया, देखिए, process account में इतना सोचने की जुरत नहीं है, आप देख सकते हैं कि opening stock 50,000 unit था, आप बलो कि sir, ये कहां से आ रही है, आप जाके देखना, ऊपर आपको दे रखा था, 25,000 रुपीज, 10,000, 25, something ऐसे दे रखा था, उसका total करके देखना, 60,000, जो मैंने शुरू-शुरू में आपको बत देखना है, अब आप देखना कि जो particular part हमने ये statement of evolution बनाया, तो 1,50,000 से related क्या है, और जो closing का part है, उससे related cost कितनी है, तो देखिए 1,50,000 से related कितनी है, और जो closing stock है, उससे related cost कितनी है, total मिला कि ये 3,05,000 आ रही है, और यहां पे भी आपका पूरा का पूरा पार 3,05,000 आ रहा लेकिन आपने format में जो दिखाया है, format का particular part की opening और unit, अब ये completed आपने दिखाया और closing stock दिखाया था, क्या दिखाया था, closing stock, लेकिन normal loss भी हो सकता है, और abnormal loss भी हो सकता है, आप देखेंगे normal loss के generally देखिए, कहीं पर या unit दे रखिए, यहां तक का, equivalent में कहीं भी इसका इस्थ नहीं करते है, जबकि abnormal loss के हम accounting करते हैं, accounting करते हैं, तो उस case में क्या होगा, आपका cost में से भी part कम होगा, और unit में से भी कम होगा, तो cost पर unit आपकी same ही रहेगी, तो इसका भी आपको equivalent करना पढ़ेगा, metal के case में, labor के case में, जिसके भी case में आपको करना पढ़ेगा, equivalent, ठीक, अब इसका इतना detail में नहीं बता रहा लेकिन फिर भी आपको पार्ट कवर करना है तो आप मेरे से question ले सकते हैं PDF के form में और आपको ज़्यादा कवर करना है तो कर सकते हैं अब देखिए मैं आपको एक पार्ट बस यह बता रहा हूं कि opening stock का completed in completed इसका generally क्या पार्ट है एक question मुझे दिख जाए बस एक मिनट हाँ यह रहा देखिए यह बोल रहा है कि अगर 1000 उनिट में 60% completed है ऐसे पार्ट दे दिया ना तो generally जो आप statement of equivalent production का पार्ट बनाते हो जिसमें जनरली आप क्या बोलते हो कि unit कि इंटिट्यूस वी opening कितना है तो देखिए opening work in progress का part 1000 और यह कितना 10,000 अब आप देख सकते हैं कि जो equivalent percentage है तो 1000 का 40% तो इस साल कितना करेंगे 40% क्योंकि आप देख सकते हैं ऊपर क्या बोल दिया कि 1000 में 60% complete हो गया तो इस साल कितना complete हो का 40% अब देखिए closing कितना है 75% complete हुआ है तो 800 का यह direct 75% क्योंकि यह closing है जबकि opening opening पिछले साल closing था तो इसका मलब वो पिछले साल अपनने 60% लिया था end में 1000 का 60% 600 तो इस साल कितना लेंगे 400 कबर करेंगे तो यही बार आपको नीचे दे रखा है कि इसका अपनने 40% 400 जबकि 800 का हमने 75% ही जितना complete हो गया ठीक है इसमें कितना complete हो गया था 60% लेकिन इस साल कितना complete होना 40% और इसमें कितना complete हो गया closing में 75% हो गया ठीक तो देखिये abnormal loss का part भी आपको दे रखा है उसको भी आपको equivalent में convert करना है तो question में जैसे आपको दे रखा होगा उसके साब साब को देखना पड़ेगा ठीक और तो कोई से related part आपका नहीं है generally जो मैंने आपको बत क्योंकि यहां पर देखिए वही simple case क्योंकि यही बोल रखा है कि total cost को किससे डिवाइड किया था कि जो भी particular cost था उसको हमने equivalent unit से डिवाइड कर दिया तो cost per unit निकल के आ गई थी तो यहीं बोल रहा है कि cost per unit of equivalent unit क्या है जो भी हमने effective units calculate की थी क्योंकि अगर हम labor की case में override के case मे देखेंगे तो उसमें आपका जो degree of completion है वो पूरा नहीं था तो उस case में आपने जो भी निकाला उसके basis पे आपका equivalent units का part आ गया था यहीं देखा था आपने ठीक है फिर इसके अलावा यह भी बोल रखा है कि multiply होगा क्या cost of work in progress will be equal to equivalent unit of work in progress प्रोग्रेस multiplied by cost per unit of effective production तो आप देख सकते हैं कि जो equivalent unit of work in progress निकली है उसको cost per unit जो हमने निकाली उपर उससे multiply कर दिया तो हमारी क्या निकल कर आ गई गई cost of work in progress निकल कर आ गई जो कि closing stock से related थी तो आप देख सकते हो कि यही तो multiply गया था कि 1 lakh को हमने 0.50 से 50,000 को 0.425 से 40,000 को 0.50 से जो कि हमने उपर अभी cost per unit निकाली थी तो इससे multiply कर रहा और यह निकल कर आ गया और आप देख सकते हैं कि दोनों side में 3 lakh 5 और 3 lakh 5 total आ रहा है तो आपके कोई गलती है ही निए इसमें मैच कर गया इस तरीके से आपका पार आता है अब देखिए आपको जो पार बचा है वो उपर बचा है सारा का सारा वैसे हो गया है लेकिन जो बचे है वो main 3 पार और बचे है theoretical क्योंकि देखिए theoretical बहुत जाद आता है तो यह cover कराना जर मेरे पास इतने ज़्यादा resource नहीं है कि मैं आपको powerpoint की presentation के through एक person आ रहा है फिर वह जा रहा है इस तरीके से provide करा हूँ क्योंकि अगर वो मैं बनाने बैठ हूँगा तो एक particular PDF को बनने में या powerpoint की presentation को बनने में बहुत ज़्यादा दिल लग जाते है तो उनके पास तो क्या manpower भी है जो particular coaching है तो वो सारा resources apply कर लेती है लेकिन वो आपको क्या करती है कि limited video ही provide करती है इतनी ज़्यादा video provide नहीं करती है जितनी मैं particular provide कर रहा हूँ आपको तो उस case में क्या करता हूँ कि मैं आपको सारे के सारे provide करने की कोशिश करता हूँ बस मेरे में क्या होता है कि वापिस से अगर रीट करोगे PDF देखोगे तो आपको ध्यान में आ जाएगा यह पर्टिकलर पारपॉइंट की प्रिजेंटेशन तो आज देखी फिर आपको क्या होगा कि दस दिन बाद थोड़ी वापिस देखोगे भूल जाओगे हाँ देखोगे पर्टिकलर लेकिन क्या ह होता है कि जनरल कई दोवारी वीडियो घर करोंगे तीन भारी वीडियो प्ले करोंगा जाओगे उसको देखी लेते हो आप मैंने युलब हमारे उनक Amen可能 प्रोफर करता है में कभी ऑ prim 2 दीरे चर्षिका पर्टे मैं और वहां पर एक तरीके से कौश्टली पार्ट होता है यहां पर क्या आपको ज्यादा कौश्टली प्रवाइड नहीं की जारी कोचिंग बस यह तो देखिए जनरल प्रिंसिपल का तो पार्ट आपका हो गया था फीचर्स का बाट है फीचर्स में आप देखोगे क्या दे स्टार्ट कर दिया तो आप स्टील हमने बताया था पेपर इंडस्ट्र इंडस्ट्री होता रहता है उसमें ढमो started आर्र वेसे तो कहीं भी और रहा है कि परोसस्तिंग यहां काम आ सकते है वो साइम कॉंप्यूटर कर रहे हैं अगर आप computer देखोंगे, तो computer से related आपको क्या दिखेंगे, सारी companies, same computer तो नहीं, laptop देखोगी, तो laptop आपको क्या दिखेंगे, जातर same configuration के, या homogenous आपको दिखेंगे, तो आपके वास बहुत सारे option रहेंगे, तो industries क्या करती है, generally homogenous production प्रोड्यूस करती है, ये भी हो सकता है, और आप TV देखते हो, तो TV के बहुत सारे अलग-अलग model आजाते हैं, आप laptop देखते हो, एक HP company है, वो अलग-अलग क्या करती है, model निकाल लेती है, लेकिन उसके अंदर अगर chip डल रही है, मान के चलो, तो i3 जो chip पे मान के चलो, कि i3 processor है, वो किसी दूसरी laptop में भी डल सकता है, model में, क्योंकि अगर model की configuration में वो है, तो उस case में क्या होता है, कि वो particular उस i3 processor को भी बेच सकती है, बना के, तो उस case में आपको process costing में ये पता चल जाता है, कि इसकी क्या है, फिर आपको बोल दिया, process is standardized, इसका मलब क्या है, वो standard size का particular quality निकल के आ रही है, quantity निकल के आ रही है और उसको आप क्या कर रहे हो, बेचने का काम कर रहे हो, ये नहीं कि मैंने आपको बोला कि paper industry है, तो particular एक paper की cost देख रही है, वो नहीं, अगर वो lot के साब से देख रही है, कि particular जो भी goods निकला है, वो कैसे निकला है, या book industry की बात कर दीजिए, कि जो book निकल के आ रही है, त तो एक particular book की बात कर रहे हैं, कि उसके अंदर एक paper की बात कर रहे है, तो ये बोल रहा है कि वो particular जो process है, वो standard size के goods produce करने वाला होना चाहिए, output of one process become raw material of another process, वो input बन जाएगा, जो एक के लिए output है, दूसरे के लिए input, output of the last process is transfer to finish stock, ये भी आपको बता है, cost are collected process wise, जिसमें करते हैं, process wise collect की जाती है, फिर बोल दिया, both direct and indirect costs are accumulated in each process, ये तो आपको पता है, direct material, direct labor, direct expense, ये तो आता है, ये प्राइम cost, उसके लावा overhead भी आते हैं, तो overhead क्या है, वो indirect ही है, तो indirect cost भी accumulate की जाती है, if there is a stock of semi finished goods, जैसे हमने पढ़ा, it is expressed in term of equivalent unit, हमने किया भी cover, ठीक है, तो 1 lakh का है, तो material के case में पूरा 250 आ रहा था, लेकिन अगर आप labor के case में देखोगे तो सिर्फ equivalent में 2 lakh आ रहा था, और overhead के case में 1 lakh 90 आ रहा था, तो इसका मतलब क्या है, 250 is equal to 1 lakh 90 है, labor और overhead के case में, खीक है, और material में पूरा का पूरा 250 है, total cost of each process is divided by normal output of that process to find out cost per unit of that process, कि normal output निकलता तो कितना निकलता है, इसलिए हमने equivalent में करनर कर दिया, अगर work in progress होता ही नहीं, तो इस case में आपको बताए कि actual output क्या निकला है, तो वो divide कर देते हैं, तो cost per unit आ जाती, यह बोल रहा, common example कौन सा है, process costing का, वैसे तो मैंने ऊपर बहुत सारे बता दिये, लेकिन यहां पे दे द दो, अब ठीक है, देखे इस case में generally यह बोल रहा है कि जब भी बहुत सारे manufacturers होते हैं, और वो एक ही type के product निकाल रहा है, नि same type के product ही क्या कर रहा है, तो यहां पे यही बोल रहा है कि एक example दे रहा है, if mass produced televisions have the same part, mass produced television में बलब क्या होता है, television bulk में produce होते है, अलग अलग जो manufacturer है, वो भी क्या कर रहे है, television, same quality, homogenous generally क्या कर रहे है, goods produce कर रहे है, तो यहां पे यही बोला कि process costing का आगाम आती है, जहां पे continuous production होता है, और homogenous goods produce के जाते हैं, आपको समझ में आ गया, manufacturers can assign consistent prices to products based on how much the products cost to manufacture, overall, तो generally क्या होता है, कि जब भी यह TVV जो भी manufacture कर रहे है, तो particular, हर component क पार्ट अगर वो manufacture कर रहे हैं, अगर उनको लग रहा है कि cost जादा है, क्योंकि हर process की cost पता चल जाती है, तो बाहर से वो component भाई कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको क्या बोला, कि computer बन रहे हैं, तो उसमें अगर CPU का element है, तो CPU के अंदर भी बहुत सारे पार्ट आते हैं, अगर CPU टोटल मला के आपको manufacturing में 10,000 का पढ़ रहा है, क्योंकि आपको cost per unit पता चल गई, कि per unit की cost कितनी है, और आपको पता है कि directly ही आप by उसी quality का 8,000 में कर सकते हो, तो आप उसको बनाना प्रफर्ण नहीं करोगे, आप सीधा खरीदना, तो process से ये पता चल जाता है, ठीक, तो ये generally आपको दे रखा है कि manufacture एक तरीके से क्या कर सकते हैं, product की consistent price पता कर सकते हैं, component की क्या price आ रही है, और overall manufacturing करने पर क्या cost आ रही है, वो पता कर सकते हैं, और देखिए, हर particular जैसे supplier होगा, वो भी क्या करेंगे, दूसरे supplier से, मैं supplier नहीं, जो भी बायर होगा, वो supplier से क्या क अगरे का खरीदने की करेगा, तो आपको बताए कि आप TV manufacturer हो, सामने आला भी TV manufacturer है, तो अगर आपको raw metal चाहिए, तो आप भी क्या करोगे, उसी supplier से खरीद होगे, जो दूसरा भी खरीद रहा है, ठीक है, जातर यही होता है, जनरली देखोगे कि एक ही supplier क्या करता है, कईयों को supply करता है buyers को, तो वो भी case हो सकता है, तब जाके क्या होगी, consistent price ही होगी, price में इतना जाता fluctuation नहीं होगा, फिर second क्या बोल दिया, industries with multiple departments, देखिए वो department हो गया, एक department जैसे मैंने आपको कल example बताया था, कि अगर paper industry होती है, तो वो क्या गरती है, सबसे पहले लकडी में से pulp में निकालती है, pulp के बाद क्या करती है, उसको beat करती है, beat के बाद क्या गरती है, paper बना देती है, ये बोल रहा है, अब वो paper क्या होता है, finishing वाला नहीं होता, raw form में होता है, एक तरीके से, बनतो गया, लेकिन उसमें finishing नहीं हो रखी होती, तो finishing करती है, यह सारा part आगया, ठीक, इस तरीके से बहुत सारे part आते हैं, अगर आपने car particular, car manufacturing industry से related part देखोगे तो सारा part क्या होता है, बीच में क्या होता है, सबसे पहले, car का एक तरीके से framework बनाया जाता है, या जो भी design create की जाती है, उसके बाद उसको manufacture कर जाएगा, assembly का part हो जोरा business that have multiple department usually use process costing, so that management can assess the cost accumulated by each department, cost accumulated मतलब कितना direct metal लगा, कितना indirect overhead लगा, यही तो है, कितना indirect metal, indirect labor, indirect expense लगा, वो पता चल जाएगा, हर department का, for example, जैसे मैंने आपको बताया था, कि वो pulp निकालते हैं, तो pulp से रिलिट जो department है, उसको पता चल जाएगा, कि हमारी cost क्या रही है, जो बीट करते हैं, उनको पता चल जाएगा, हमारी cost क्या रही है, और जो paper बनाते हैं, उनको पता चल जाएगा, कि इसकी generally cost क्या है, और इस पे कितना margin जोड के market में बेचना है, one department can take the raw resources and refine them before turning them into finished parts, another department can assemble the part, and the third department can test the finished product to assess both quality and safety, यही बोल दिया, Materials might need to be shipped from one department to another, which may incur additional cost, when the cost of production go up unexpectedly, process costing can allow management to quickly pinpoint the department responsible for the increased cost and identify the source of increased cost, अगर आपने example देखा तो आपको पता चला, कि 100 rupees की cost आ रही है, लेकिन अगले वाले में कम हो जाती है, अगर जादा हो जाती है, तो उस case में हम क्या करेंगे, उस department को pinpoint कर सकते हैं, क्योंकि पहले department के तो 100 cost थी per unit की, लेकिन दूसरे की कितने हो गई, 120 rupees हो गई, तो सामने आल थी, वो उसी particular price में क्या कर रहा था, provide कर रहा था, तो आप चेक करवा सकते हो, जनरली ये भी हो सकता है, यानि department एक तरह के से report देगा, और responsible department ही थेराया जाएगा, ये बोल रहा है, फिर बोल रहा है, industries with interchangeable parts, ये मैंने आपको बता दिया, कि जनरली क्या होता है, आप जो भी CPU भी बना रहे हो, तो CPU को individually company based देती है, जो computer बनाने वाली होती है, ठीक है, इसी तरीके से जो laptop बनाती है, उसको पता है कि, जब laptop कोई खरीदेगा, तो 2-3 साल, 5 साल बाद यूज़ करने के बाद उसके कुछ पर्ट खराब भी हो सकते हैं, तो वो particular parts भी क्या करती है, individually sale करती है, तो उस particular part की individual cost उसको पता चल जाती कैसे, क्योंकि process के through होके गुजरा है, तो आपको ये पता चल जाएगा कि उस पे कितना metal लगा, कितनी labor लगी होगी, कितना expense लगा होगा, ठीक है, कि सबसे पहले हमने क्या बनाया, उसको apply करा क्या, दूसरे process में, तो पहले process का part पता चल लिए, process costing comes into play when a factory manufacturer identical part, for example, a computer manufacturing plant will create numerous components that are interchangeable among computers of the same model, जैसे motherboard हो गई, तो आपको पताए कि जरूरी नहीं कि एक ही computer में वो काम है, अलग-अलग model में काम हो सकती है, लेकिन configuration दूसरी change हो सकती है, जरूरी थोड़ी है कि same configuration हर model में रह, एक company के चार model है computer के, तो हर model में motherboard सेम हो सक सकता है, motherboard अलग-अलग भी हो सकती है, ऐसा part भी हो सकता है, तो process costing allows manufacturer to sell individual parts separately to computer repair shops और individual buyers, since the manufacturers know the cost of separate parts, तो वो खुद individually भी सकती है, आपने देखा होगा कि कई company खुद की sites पे component भी बेशती है, यानि finish goods भी बेशती है और उनके parts भी बेशने का काम करती है, इसके अलावा वो repair shops य आपको मिल जाते हैं, या mobile company के खुद के क्या होते हैं, center बने होते हैं, वहां से जाके आपको मिल जाते हैं, ठीक, वहां से जाके आप ठीक करा सकते हो, fourth industries with varying product features, देखिए इसमे जनरली आप ऐसे बोल सकते हो कि manufacturer जब भी क्या करता है, कोई भी product निकालता है, तो उसके क्या कर अलग-अलग variant निकाल लेता है, varying product feature, तो अलग-अलग variant, अलग-अलग feature, जैसे आप mobile company देखते हैं, तो क्या करती है, कि एक ही model निकालती है, लेकिन एक में क्या करती है, 32 GB लिख लेती है, ये mobile की क्या बोल सकते है, जो memory की वो 32 GB की होगी, एक में 64 GB, एक में 128 और एक 256, ऐसे आपने देखा होगा, आजकल mobile companies बहुत सारा करती है, इसी तरी के प्रोसेसर में कभी-कभी क्या होता है, चेंज होता है, जातर तो क्या होता है, memory के पार्ट में होता है, आप देख सकते हो, कि एक company क्या कर रही है, फ्रेंट का 24 निकाल रही है, और एक वही company क्या कर रही है, दूसरे model से related, यानि model तो सेम ही है, लेकिन जो variant निकाल रही है, तो एक में 24 निकाल रही है, एक में 48 निकाल रही है, तो product तो सेम है, लेकिन उसमें variety लेके आ रही है, तो वैसे इसमें एक example दे रखा है, कि एक company क्या कर रही है, manufacture, दो coffee ports manufacture कर रही है, होंगे कोई electronics, तो जिसमे क्या गोल रहां एक में तो timer लगा दिया और गोर नहीं लगाया तो आप देखिए timer कब लगेगा बाद में कहने का माल ड़ режल की तेन ऑडने का दो कि पोफ़से चाला गा बने कॉस्ते करद घृँज से जट एक प्लस प्लस जोड़के और अगर टायमर लगा दिया तो उस टाइमर की चौस्ट क्या है वो भी जनरली आपको पता चल जाएगी यह गया ना और अगले process की cost भी आपको पता चल जाएगी कि timer के साथ cost कितनी है तो यह बोल रहा है पढ़के देख लेना बोल रहा है manufacturers can release two version of the product with one version costing less but having fewer feature and another product costing more but having more features process costing let the manufacturer know how much the timer cost to add to the coffee pot coffee pot में timer को लगाने की कितनी cost आई वो उसको पता चल जाती है which enables the manufacturer to cause how much it must raise the price on the coffee pot with the timer क्योंकि timer की cost individually पता चल गई तो उसको यह पता है कि coffee pot जो बिना timer की cost वाली है उसके साथ timer की कितनी cost add की जाए वो उसको पता चल जाएगा उसको ज्यादा difficulty नहीं होगी फिर आपको बोल दिया last में innovative industries process costing वो यूज करती है जो ज्यादा innovation के तरीके अपनाती है यहां बोलती है for example manufacturers cannot determine an appropriate price for a new type of product without knowing how much the product will cost to manufacture overall तो overall जानने के लिए process का तरीका जानना ज़रूर ही है अब देखिए innovation का बाद क्यों बोल रखा है क्योंकि एक process फिर दूसर process यहां यहां फिर तीसरा process अब यह आपका पुराना product है ठीक है अब company ने innovation किया उसी product को थोड़ा change किया तो company को पहले पता था कि old की क्या cost है उसमें और feature add कर दिये research and development के दूरू और part के दूरू तो अलग से cost और पता चल गई सेम और उसमें और feature add करके पता चल गया कि उस नए product को जिसको renovate किया है उसकी cost किया है ठीक है यह बिलकुँ नए product भी बना रहे है तो एक particular process से होके जा रहे है तो generally हमें innovation की cost भी पता चल जाएगी in addition business businesses cannot determine if a product will be profitable until they know the overall cost so they can estimate the maximum price that customer will pay for the product तो उस case में क्या बोल दिया कि आपको overall cost पता रहेनी चाहिए जो कि process की दुराराम से पता चल जाती है advantage क्या है कि बोल रहा है cost जो भी computer होती हो periodically होती है at the end of a particular period यह हो गया it is simple and involves less clerical work that job costing देखिए generally क्या accounting का वर्क जो भी होगा या जो भी office related work होगा अगर जौब costing का तो जौब कोश्टिंग में पर्टिक्लर जॉब है कि उसमें जितने भी material लेबर यह सारा पाट है यह सारा आपको एक साथ arrange करना पड़ेगा जबकि process में क्या है आपको पताए कि एक पर्टिक्लर प्रोसेस की कोश्ट पता चल गई तो उसमें हमने material labor expense एक जगे लिख दिया फिर दूसरे process का जितना matter लगा और जितना उस पर लेबर का यूज हुआ तो वह एक तरीके से labor mix match नहीं हुआ यानि total एक साथ नहीं आ गया जो कि जौब costing में total आ जाता है तो जौब costing में आप क्या कर रहे है उस particular metal के पार्ट को एक साथ लिख रहे हो तो उस case में क्या आप सारे पार्ट को एक साथ कवर कर रहे हो जबकि यहां पर क्या है process costing simple है और हर particular process के आपको cost पता चल रही है फिर आपको वोल दिया it is easy to allocate the expense to processes in order to have accurate cost तो आप cost को आराम से accumulate कर सकते हो क्योंकि generally हर cost पता करना मुश्किल होता है हाँ production overhead generally जो होते हों indirect होते हैं उनको हमें apportionment करना पड़ता है बातना पड़ता है किसी particular proportion में जैसे हमको क्या करना पड़ता है rate पर और निकालनी पड़ती है यह हम बोलते है यह rate पर unit निकालनी पड़ती है production निकालने के लिए rate पर machine और निकालनी पड़ती है rate पर labor और निकालनी पड़ती है मतलब कोई ना कोई हमें blanket rate चाहिए होती है ऐसे बोल सकते है अगर हम पुरानी absorption costing की बात कर रहे है देखे जनरली ये पुरानी technique ही है आजकल फिर भी नहीं आने लग गई जैसे ABC costing आईगी जिसमें हर activity की cost का पाट आता है use of standard costing system in very effective in process costing situation तो यहाँ पर क्या बोल दिया कि standard costing system का आराम से आप use कर सकते हो process costing situation में बहुत effective है महलब उस case में आप standard rate आराम से ताय कर सकते हो क्योंकि देखिए आपको process costing में एक तरीके से cost पता चल गई अगर आप material labor expense को पहले से ही estimate कर पार रहे हो standard costing के तुरू तो इस case में आप क्या कर सकते हो estimated cost per minute पहले से ही scientifically निकाल सकते हो जैसा आप standard costing में लगा सकते हो तो process costing का भी use हो गया और उसके साथ साथ standard costing का भी use हो गया process costing helps in preparation of tender quotation वो ही बोली लगती है निलामी लगती है तो इस case में particular कितने में आपका हम बोल सकते हैं कि goods भीख सकता है ठीक तो आप cost में कितना profit margin रखोगे क्या अपने goods की price coat करोगे market में तो उससे आपको help मिल जाएगी एक तरीके process costing के थूँ जिससे आप थोड़ा सा margin तो कमा सको देखिए government tender निकलता है तो government को क्या चाहिए होती है कम बोली चाहिए होती है generally ठीक अब वो देखो चोरी वोरी नहीं हो ब्रिष्टा चाड़ नहीं हो अलग बात है घूस खोरी नहीं हो government जिसमें generally क्या करते है कि अपने ही जान करो या relatives जो होते हैं उनको फायदा पहुचानी कोशिश करती है और खुद भी पैसा खाने के करती है वो बात तो लगे लेकिन normal अगर industry होगी अच्छी होगी तो वो क्या करेगी एक lower price set कर पाएगी जिस पे वो margin भी कमा पाएगी किसके थूरू process costing के थूरू तो यह बोल रहा है कि cost data हर process के लिए अवेलेबल है तो उस case में manager control आराम से अच्छा हो सकता है अब इसके अलावा और भी तरीके होते हैं जैसे मैंने आपको ABC costing बता है जिसमें हर activity का पाट बता चलेगा लेकिन वो costly होती है क्योंकि उस case में क्या होगा कि purchase की activity का पाट फिर वो आगे जाने का पाट हो गया metal issue करने का पाट हो गया number of research कितनी करी number of call कितने customer ने उठाए वो सबकी cost आपकी ABC costing में activity based costing में निकल जाती है तो वो तो आगे पाट आएगा अब देखिए या limitation का पाट दे रहा है तो सबसे भी लगया है cost obtained at each process is only historical cost and are not very useful for effective control अब देखिए अगर हमने इसमें standard costing का पाट यूज ही नहीं करा यानि हमने estimated का पाट यूज नहीं करा तो generally हम क्या कर रहे है कि real में कितना production हुआ है तो generally जो आपको cost per unit दिखेगी वो past वाली दिखेगी तो past वाली मतलब historical data दिखेगा ठीक तो आपको future cost इसमें नहीं दिखेगी तो effective control ये decision making इसमें आप नहीं अप्लाए कर पाओगे management decision नहीं ले सकता तो उसको decision लेने के लिए budgetary control और standard costing कहीं सारा लेना पड़ेगा इसका वो सारा नहीं ले पाएगा process costing is based on average cost method क्योंकि divide by unit करते हो तो क्या निकल कहाती है cost जिसकों क्या बोलते है average cost which is not that suitable for performance analysis evolution and manager control जो कि मैंने आपको बता है कि budgetary control standard costing या आजकल जो आर्य काइजन costing ये particular क्या होती है इक तरीके से useful हो सकती है work in progress is generally done on estimated basis which lead to inaccuracy in total cost calculation अब देखिये work in progress जो generally work किसके basis वहाँ estimated basis पे कि कितना work done हो गया ठीक उसके basis में हमने क्या करते है equivalent unit में convert कर दिया अब जरूरी थोड़ी है कि equivalent unit आपकी आज निकलती और आपका 80% काम ही complete हुआ है तो उतनी ही निकलती जरूरी नहीं इतना पाथ निकले तो यह बोल रहा है कि कभी-कभी inaccuracy होती है उसके तुरू cost calculation भी नहीं हो पाती ठीक क्योंकि क्या पता जो finished goods निकल के आए labor overhead के तुरू अगर 100% हो तो वो कुछ और निकल के है ऐसे बोल रहा है the computation of average cost is more difficult in those cases where more than one type of product is manufactured and division of the cost element is necessary ठीक इसमें generally यह बोल रहा है कि जब भी आप एक से ज़्यादा product manufacture करते हो तो उस case में average cost compute करना मुश्किल होता है क्यों क्योंकि उस case में आपको cost element को division करना necessary होता है इसका मतलब अगर आपके दो product है जैसे यह बोल दे कि biscuit का भी काम है और केक से related काम भी है तो आपको पता है कि biscuit से related अगर अलग देखने पड़ेगी उसकी metal का पार्ट लेबर का पार्ट अगर आपने जो लेबर जो केक से related बनाने का काम करते हैं वो यह भी produce करते हैं तो आपको दोनों पार्ट को अलग-अलग करना पड़ेगा तो cost element को आपको अलग-अलग करना जरूर ही है अगर नहीं करा तो उस case में जनरली biscuit की और केक की अलग से average cost आप पता नहीं कर पाओगे यही बोल रहा है और यहां रखना कि जैसे equivalent production की बात करता है work in progress की estimated basis पर क्योंकि आपको बताएं कि वह क्लोजिंग में होता है unit completed में तो पूरा का पूरा मेरिटर लग गया लेवर लग गया overhead आपका जनरली क्लोजिंग तो उसमें तो आप क्या कर रहे हो एस्टीमेटी कर रहे हो कि जनरली क्या होगा तो वह कितना होगा पर जरूरी नहीं कि उतना closing stock एक तरह किसा आपका रहे तो उस case में क्या हो सकता है थोड़ा सा cost में गरबढ हो सकती है यह बोल रहा है कि अगर same process से अलग अलग प्रोड निकल के आ रहे और common cost और प्रो रेटेड टू वार्यस कॉस्ट यूनिट एक common अगर लेबर के basis पर अलग अलग करते तो अगर different product हो रहे हैं तो हर process का पार्ट आपको अलग अलग देखना पड़ेगा अगर आपने सारा element of cost आपको बता दिये थे कि मेरे साब से element of cost का पार्ट मैंने आपको बताई दिया था कि एक मिनट जहां तक में को ध्यान आ रहा है accounting for labor हाँ हाँ पिछली वीडियो में मैंने आपको जनरली बता दिया थे तो आपका सारा पार्ट हो गया है यह process costing से इसके आपको पास्टेर के question देखने को नहीं मिलेंगे ठीक है क्योंकि टॉपिक जून 19 से मेरे साब साइड हुआ है क्योंकि मैंने पीछे के पहले course नहीं देखा लेकिन एक बार आप देखना अगर आपके अस पुरानी reference book है तो उसमें आपको नहीं दिखेंगा तो हम क्या करेंगे कि आगे जितने भी costing के पार्ट होंगे दो टीन टॉपिक उसके साथ mcqs कवर करते जाएंगे important तो इसके मैं important कवर कर लूँगा जैसे abc costing आएगी उसके बाद आपकी life cycle आएगी kaizen आएगी जो भी आपके आगयाते जाएंगे तो दो टीन टॉपिक करते करते हम mcq किस भी कवर कर लेंगे तो आपको वीडियो पसंद आई होगी वीडियो देखने के लिए थैंक यू